Zee Salaam के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ सहबाली। आज आपको बताते हैं उत्तर प्रदेश के भाषा विभाग की ओर से 7 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को urdu को द्वितीय राजभाषा का दर्जा दिए जाने की अधिसूचना जारी की गई थी और 19 नवंबर 1990 को शासनादेश जारी किया गया था। लेकिन राज्य में दूसरी भाषा का दर्जा होने के बावजूद साइन बोर्ड्स पर इसका इस्तेमाल क्यों नहीं किया जा रहा, इस बात की शिकायत की उन्नाव जिले के रहने वाले मोहम्मद हारून ने। शिकायत में हारून ने कहा था कि urdu भाषा राज्य की दूसरी भाषा है, इसीलिए साइन बोर्ड पर इसका भी इस्तेमाल होना चाहिए। और फिर क्या हुआ, योगी आदित्यनाथ सरकार ने इस बात का नोटिस लेते हुए एक अहम आदेश जारी किया है। उत्तर प्रदेश में सरकारी अस्पतालों के नाम अब हिंदी के साथ साथ urdu में भी लिखे जाएंगे। यूपी सरकार की ओर से जारी आदेश में साफ किया गया है कि सभी सरकारी अस्पतालों में urdu में भी साइन बोर्ड लगेंगे। मोहम्मद हारून की शिकायत के बाद राज्य के सभी मुख्य चिकित्सा अधिकारियों को यह यकीनी बनाने की हिदायत दी गई है कि अस्पतालों में डिस्प्ले पर, नेम प्लेट पर साइन बोर्ड और अन्य जानकारी हिंदी के साथ साथ urdu में भी लिखी जानी चाहिए। सीएमओ को सरकारी आदेश के जरिए ये कहा गया है कि वो सभी सरकारी अस्पतालों, जिला अस्पतालों, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों और स्वास्थ्य विभाग के अन्य प्रतिष्ठानों को urdu में भी साइन बोर्ड, नेम प्लेट और अन्य साइंस पर, साइनेज पर जारी करें। उन्नाव निवासी मोहम्मद हारून ने अपनी शिकायत में कहा था कि urdu को राज्य की दूसरी आधिकारिक भाषा ऐलान किए जाने के बावजूद मेडिकल महकमा समेत कई सरकारी महकमे सरकारी हुक्म पर अमल नहीं कर रहे हैं। अगर ये सरकारी हुक्म लागू होता है तो एक सौ सड़सठ जिला अस्पताल, दो हजार नौ सौ चौंतीस प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और आठ सौ तिहत्तर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों के डिस्प्ले बोर्ड पर हिंदी के साथ साथ urdu भी होनी चाहिए। और इसी को देखते हुए अब से यह आदेश जारी कर दिया गया है और urdu में भी नेम प्लेट्स और साइन बोर्ड्स होंगे। तो ये थी उत्तर प्रदेश से जुड़ी जानकारी। ऐसी ही जानकारी वाली खबरों के लिए बने रहें Zee Salaam के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ।